जाएगा। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि पिछले एपिसोड में क्या हुआ था। और जो लोग जानते हैं इस वीडियो को स्किप कर सकते हैं और जिनको पता नहीं है कि पिछले एपिसोड में क्या हुआ था तो थोड़ा सा मैं आपको स्टोरी बता देता हूँ ताकि आप लोगों को समझ में आ जाए। तो पिछले एपिसोड में यह हुआ था, जब राधिका घर आती है अपने घर तो वहाँ पर बहुत जो दादी उदी होता है, दादी होता है, सास होता है उनका, बहुत ही उसे बोलते, राधिका को बहुत ही डांटती है कि तुम मेरा घर का यानी इज़्ज़त बदनाम कर रही हो, ये वो दिस डैट बहुत कुछ उसे भला बुरा सुनाती है। सुनाने के बाद जब बड़ी दादी को कहती है कि दादी ये देखिए मेरे मेहनत का पैसा मैंने एक दिन में अढ़ाई हज़ार रुपया कमाया है तो वहाँ पर ये सुनकर के बहुत ही लोग हैरान हो जाते हैं कि राधिका सिर्फ एक दिन में अढ़ाई हज़ार रुपया कमा सकती है। तो सोचो अगर ये काम करना स्टार्ट कर देंगी तो कितना रुपया कमाना स्टार्ट कर देगी। तो ये कली के भी नहीं, ये बात कली को भी नहीं अच्छा लगता है और ना ही उनके, उसके सास को। और उसके राधिका के छोटी दादी जो है उसको बहुत ही अच्छा ये बात पसंद आता है। अगर किसी कारण घर का आर्थिक स्थिति ख़राब हो जाता है तो ये राधिका बहुत ही अच्छे से मैनेज कर सकती है, चला सकती है वो अपना घर। तो राधिका की छोटी दादी कहती है कि ये जो पैसा है जाओ मंदिर में रख दो, इस पैसा का भोग लगा करके हम लोग पूजा करेंगे। तो राधिका जाती है वहाँ पर और भगवान शिव के वहाँ जो थाली होता है वहाँ पर वो पैसा रख देती है। पैसा रख देने के बाद फिर सब अपने अपने घर यानी रूम में चले जाते हैं सोने के लिए। फिर वहाँ पर दूसरे दिन राधिका को जाना पड़ता है क्योंकि दो दिन में छः हज़ार रुपया राधिका को कमाने का चैलेंज था तो उसको पूरा करना था। तो उसको पूरा करने के लिए राधिका दूसरा दिन चाट मसाला यानी कुछ ऐसा बनाने वाली थी, तो उसका जो सामान होता है, मटेरियल होता है, वो किचन में बना रही थी। बनाते समय वहाँ पर राधिका का जो सास है उसको लगता है कि अगर राधिका अगर इस चैलेंज में सफल हो जाती है तो उसको जो बड़ी दादी है उसे बहू स्वीकार कर लेगी, बट ये मैं होने नहीं दूंगा, ये राधिका का सास सोचती है अपने माइंड में। तो उसका काम को गड़बड़ करने के लिए, चैलेंज को कंप्लीट नहीं होने के लिए वो क्या करती है, राधिका जो बना जो बनाए हो बनाए होती है, जैसे कि चाट बनाई होती है और बहुत सारे कुछ, तो वहाँ पर वो बहुत ही सभी में किसी में नमक ज़्यादा डाल देता है तो किसी में मिर्ची ज़्यादा डाल देता है। डाल देने के बाद वहाँ पर वो छुपके से देख रही होती है। तभी वो रेडी होती है मार्केट जाने के लिए। तभी बीच में आ जाता है गोलू। गोलू आ जाने के बाद कहता है कि क्या बनाई हो राधिका, देखिए तुम्हारा तो ये खुशबू बहुत ही यानी पूरे घर में गूंज रहा है, थोड़ा हमको भी खिला दो। तो राधिका कहती है ठीक है गोलू भैया, थोड़ा सा आप ये टेस्ट करके देखिए। जब गोलू टेस्ट करता है तो उसमें बहुत ही ज़्यादा मिर्चा रहता है। तो गोलू बहुत ही तेज़ से चिल्लाने लगता है कि राधिका इसमें तो बहुत मिर्च है, मिर्च है।
तो राधिका को यकीन नहीं होता है, गोलू भैया मैंने तो सब में सही से रखा है, मिर्चा नमक सब में अच्छे से रखा है, बट ये कैसे इतना ज़्यादा तीत हो गया। तो राधिका भी खुद टेस्ट करती है तो सच में बहुत ही उसमें ज़्यादा मिर्चा था। फिर वहाँ पर जो चाट था उसमें जब वो चेक करती तो उसमें ज़्यादा नमक था, तो यानी वह उसका पूरा गड़बड़ हो गया था। तो राधिका, गोलू बोलता है कि राधिका तुम अब कैसे इसको ठीक करोगी, मुझे हमें तो जाना है मार्केट में, अब बहुत लेट हो जाएगा। तो राधिका बोलती है कि इसमें कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, नमक ज़्यादा हो गया है तो उसमें थोड़ा सा नींबू डाल देंगे, और इसमें मिर्चा ज़्यादा हो गया तो थोड़ा सा और जो दो चार आलू डाल देंगे, ये इसका सही टेस्ट आने लगेगा। तो डाल देती है। डालने के बाद गोलू उसको पैसा देता है राधिका को कि ये लो मेरे तरफ से ये पहला बोनी है। तो राधिका मना करती है, बट फिर भी गोलू वहाँ पर देती है कि ये मेरे अपने भाई के तरफ से ये मेरा पहला बोनी है, इसको रख लो। दो सौ का नोट देता है तो राधिका रख लेती है। रखने के बाद वहाँ पर फिर से राधिका का जो सास है उसका पहला जो प्लान था वहाँ पर फिर से सक्सेस हो गया। दूसरा प्लान क्या था, जब राधिका जा रही थी मार्केट में अपना ठेला लगाने, तो वहाँ पर जाते जाते वहाँ पर जो पुलिस बीच रास्ते में घेर लेती है राधिका को और राधिका को कहती है कि मैडम आप ही ने कल यहाँ पर ठेला लगाया था मार्केट में, तो आप ठेला यहाँ पर नहीं लगा सकती। अगर आपको ठेला लगाना है तो यहाँ पर आपको ठेला लगाने के लिए पैसे देना पड़ेगा, जो कि अनलीगल है। तो राधिका को बोलता है पुलिस, तो पुलिस वहाँ पर गोलू निकलता है, कहता है रुको राधिका मैं बात करता हूँ, इससे बड़े पापा ही इससे चाचू ही यानी सलटेंगे। तो वहाँ पर बाहर निकलता है दोनों, राधिका और गोलू दोनों निकलने के बाद वहाँ पर फिर से वहाँ पर गड़बड़ कुछ रहता है। तो पुलिस से बात करने लगती है राधिका और गोलू। तभी में वहाँ पर आता है कोई दो चार आ, फिर से वहाँ पर जो टिफ़िन था उस टिफ़िन में जो चाट था और कुछ कुछ था, जो चाट मसाला वसाला ऐसे कुछ बना के रखी थी टिफ़िन में सभी में पैक करके राधिका। तो वहाँ पर जब पुलिस के साथ बहस हो रहा था, पुलिस बोल रहे थे नहीं अगर ठेला तुमको लगाना है तो यहाँ पर पैसा देना पड़ेगा, और राधिका बोल रही थी नहीं मैं ये तो अनलीगल है, घूस होता है, तो मैं ये घूस नहीं दूँगा, भले ही आपको जो करना है कीजिए बट मैं घूस बिल्कुल भी नहीं दूँगा। और यहाँ पर तब तक जो राधिका का टिफ़िन था उस टिफ़िन को खोल करके यहाँ पर कुछ उसमें मिक्स कर रहा था।
तो उस एपिसोड में इतना ही था और आज का एपिसोड आप लोगों ने देखा ही होगा। अगर आप लोग नहीं देखे होंगे तो फिर से देख लीजिए मेरे भाई और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जैसे ही इस चैनल पर वीडियो अपलोड होगा, फुल वीडियो आपको अपलोड देखने को मिलेगा। तो चैनल को सब्सक्राइब आप लोग ज़रूर करके रखिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन मिलते ही आप लोग टीवी से पहले सीरियल देख करके मज़ा लीजिए और आनंद उठाइए। I hope आपको ये एपिसोड अच्छा लगा होगा, ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो दोस्तों फिर मिलते हैं नए एपिसोड में एक नए एपिसोड के साथ।